नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैं लास्ट कुछ वीडियो से बता रहा हूं आपको कि क्या-क्या गोचर के सूत्र हमें लगाने चाहिए। पिछली बार मैंने आपको बताए थे वो सूत्र गोचर के कुछ, जिनसे कि आप ये देख सकते हैं कि विवाह कब होगा या शादी कब होगी या आपकी प्रॉपर्टी कब आप खरीद पाएंगे या आपकी नौकरी कब लगेगी। मतलब जिस भी भाव से संबंधित आपका प्रश्न है उस भाव का कार्य सिद्ध कब होगा, ये मैंने आपको बताया था। तो वो गोचर कुछ नियम मैंने आपको बताए थे, उन्हीं के अंदर थोड़ा आध और बढ़ाते हुए कुछ नियम बता रहा हूं जो वही काम करते हैं और जो आपको वही बताएंगे कि आपका काम कब होगा, कार्य आपका कब सिद्ध होगा। तो उसके लिए देर ना करते हुए मैं स्क्रीन शेयर कर देता हूं आपको। अब हम आते हैं वही भाव सिद्धि काल पे। तो ये नियम तो मैंने आपको पुरानी कुंडली में पहली जो वीडियो थी उसके अंदर आपको दिखा दिए थे। इससे अगला नियम मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आपने इस वीडियो पे आप डायरेक्ट पहुंच गए हैं तो काइंडली पीछे वाली वीडियो जरूर देखिए, क्योंकि उससे आपको पूरे नियमों का अंदाजा हो जाएगा कि कब हमारा भाव सिद्ध होता है, यानी कब हमारा काम बनता है। कहते हैं, देखिए कारक भी बहुत रोल बड़ा बड़ा रोल प्ले करता है। लग्नेश से कारक गोचर में जब त्रिकोण में आए तो कार्य की सिद्धि होती है। ये क्या चीज है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हर भाव के स्थिर कारक होते हैं, ये हम जानते हैं। जैसे प्रथम भाव का स्थिर कारक कौन है? सूर्य है। दूसरे भाव का स्थिर कारक कौन है? गुरु है। तीसरे भाव का स्थिर कारक कौन है? मंगल है। चौथे भाव का स्थिर कारक चंद्र है। पांचवें भाव का स्थिर कारक कौन है? गुरु है। इस तरीके से सभी भावों के स्थिर कारक होते हैं। तो कारक का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। अभी तो हमने बताया था लग्नेश और भावेश से, जो लास्ट वीडियो में आपको बताया था। अब हम बात करेंगे कारक की और लग्नेश की, कि यदि कारक और लग्नेश का संबंध हो तो कैसे काम बनता है। मान लो आप विवाह की बात कर रहे हैं, किसी लड़के के कोई मेल जातक आपका है, उसकी आप विवाह की बात कर रहे हैं कि शादी कब होगी, तो आपने देखना है कि काम कब बनेगा इसका। तो आपने जो पहले नियम जो मैंने आपको बताए हैं वो नियम लगा के देखे, मान लिया वो नियम नहीं लग पाते हैं, वो नियम नहीं लग पा रहे हैं, तो अब ये नियम लगा के देखिए। इस नियम में क्या है कि हम देख रहे हैं विवाह के बारे में, तो विवाह का कारक कौन है? शुक्र। तो हम देखेंगे लग्नेश से अगर शुक्र लग्नेश को फिक्स कर लेते हैं, डी वन चार्ट में जो हमारा होता है उसको फिक्स कर लेते हैं, और अगर शुक्र गोचर में उसके त्रिकोण में आ जाए तो कार्य की सिद्धि होती है। शुक्र क्यों? क्योंकि शुक्र कारक है विवाह का। तो लग्नेश से कारक के गोचर में त्रिकोण में आने पर भी कार्य की सिद्धि होती है। अगर लग्नेश मान लिया चार नंबर राशि पे है और कारक शुक्र जो है गोचर में आठ, चार या बारह नंबर राशि पे आ जाए तो आपका काम बन जाएगा, विवाह हो जाएगा, या जो भी सब भाव से संबंधित काम है आपको होगा, या वो कारक जिस चीज को डिनोट करता है वो वाला काम आपका बन जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा प्रिंसिपल है। कारक से लग्नेश गोचर में त्रिकोण में हो, ये उसी का अपोजिट है कि कारक को फिक्स कर लीजिए। आप विवाह भाव को देख रहे हैं, किसी जातक के विवाह का आपको देखना है तो शुक्र को आपने फिक्स कर दिया। अब आप देखें लग्नेश गोचर में त्रिकोण में कब आ रहा है उसके, मान लिया शुक्र आपका छह नंबर राशि में है तो उसका त्रिकोण क्या बना, दो छह दस। तो दो नंबर राशि में, छह नंबर राशि में या दस नंबर राशि में गोचर में लग्नेश जब आएगा तो कार्य की सिद्धि होगी। वो सिंपल प्रिंसिपल है। तो कारक से भी आपको देखना है, जितना रोल भाव और भावेश का लग्नेश का है उतना ही रोल लग्नेश का और कारक का भी है, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी भाव का बल जो होता है वो डिपेंड करता है भाव, भावेश और कारक के ऊपर। ये तीनों अगर स्ट्रांग हो तो भाव बली होता है, और भाव से ज्यादा भावेश की महत्ता होती है और भावेश से ज्यादा कारक की महत्ता होती है। तो कारक का भी इक्वली इंपॉर्टेंट रोल है, उसको भूलना नहीं चाहिए। कारक अगर और लग्नेश एक दूसरे के साथ या आमने सामने आ जाए, आप जैसे नौकरी का कारक है मान लिया शनि ले लेते हैं आप, या दसवें भाव का कारक है आप बुध ले लेते हैं, तो बुध कुंडली में, गोचर कुंडली में और लग्नेश आपका जो है वो दोनों आमने सामने आ जाएं तो हम कह सकते हैं कि आपकी नौकरी लग जाएगी। तो नौकरी पे नियम लगाने में जो पीछे नियम बताए थे मैंने पांच आपको, चार या पांच नियम जो बताए थे, उसके अलावा ये नियम भी उसके ऊपर आपने लगाने, कारक वाले नियम भी। तो कारक और लग्नेश जिस काम की हम बात कर रहे हैं या जिस कार्य की बात कर रहे हैं, विवाह की बात कर रहे हैं, प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, संतान की बात कर रहे हैं, या जिस भी चीज की हम बात कर रहे हैं, नौकरी की बात कर रहे हैं, उसका कारक हम लोगों को लेना है कि कारक कौन है। संतान का कारक कौन होता है? गुरु होता है। विवाह का कारक कौन होता है? शुक्र होता है। तो जिस भी चीज की हम बात कर रहे हैं उसका कारक हम लें और फिर ये देखें कि गोचर कुंडली में कि कारक और लग्नेश एक दूसरे के आमने सामने हैं या कारक और लग्नेश एक साथ बैठे हैं, तो भी कार्य आपका सिद्ध होता है। एक तीन नियम ये वाले हो गए। इसके अलावा क्या नियम है? इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट नियम है भावेश का और गुरु का, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है।
सिंपल सिद्धांत है कि जिस भी भाव का रिजल्ट आप देखना चाहते हो, आप ये देखना चाहते हो कि नौकरी कब मिलेगी। बाकी तो मैंने आपको पॉइंट्स बता ही दिए भाव सिद्धि काल वाले, वो पॉइंट्स आपने देख लिए, लेकिन उस पॉइंट से आपका देखा कि भाव सिद्धि आपका नहीं लग पा रहा है। तो उसके बाद में ये दो नियम और हैं। तो कुल मिला के ये आठ दस नियम जो मैं आपको बता रहा हूं, इन नियमों को लगा के देखिए, आपको भाव सिद्धि मिल जाएगी। अगर आपको भाव सिद्धि नहीं मिलती है, इसका मतलब आपका कार्य अभी नहीं होने वाला है। दशा है और भाव सिद्धि नहीं मिल रही है तो कार्य नहीं होने वाला है। दशा है तो आप कह सकते हैं कि भाई दशा आपकी चल रही है, योग आपका बनता है, लेकिन भाव सिद्धि काल से ला के देख लेते हैं कि आपको इस योग के रिजल्ट मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। अब उसमें आता है भावेश और गुरु का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मान लो कि आप नौकरी की बात कर रहे हैं, तो नौकरी के भाव का स्वामी कौन होगा? टेंथ लॉर्ड। उसको हम भावेश बोल लेते हैं। उसको नोट कर लेते हैं कि वो पत्रिका में किस राशि में है। हमने देखा भावेश पत्रिका में से तीन नंबर राशि में है, मिथुन राशि में है भावेश पत्रिका में। उसके त्रिकोण में जब गुरु आए, तीन का त्रिकोण कौन सा हुआ? तीन, सात और ग्यारह, यानी तीसरी राशि में, सातवीं राशि में या ग्यारहवीं राशि में। जब बृहस्पति आएगा तो आपको कार्य आपका निश्चित रूप से सिद्ध होगा, उस भाव के आपको शुभ फल मिलेंगे। इसमें बकायदा लिखा गया है शास्त्र में कि उस भाव के शुभ फल मिलते हैं। किसी भाव के शुभ फल देखने का आपको देखना हो कि चौथे भाव के शुभ फल कब मिलेंगे, या मुझे पांचवें भाव के शुभ फल कब मिलेंगे, या छठे भाव के शुभ फल कब मिलेंगे, तो आपको सीधा ये देखना है कि उस भाव का स्वामी किस राशि में है और उस राशि के त्रिकोण में जब भी बृहस्पति आपको आएगा, अगर वो राशि जिस राशि में है उसकी त्रिकोण राशि निकाल लीजिए। कौन कौन सी राशि त्रिकोण राशि होती है वो मैंने आपको बता दिया, तो उनसे त्रिकोण राशि निकालिए। जब भी गुरु आएगा तो आपका कार्य सिद्ध होगा। सब्जेक्ट टू दशा होनी चाहिए, तो आपका ये काम बिल्कुल सिद्ध हो जाता है। इसी प्रकार से गुरु और भावेश, ये तो था कि भावेश को हमने फिक्स कर दिया जिस राशि में है, और गुरु को गोचर में देख लिया। अब भावेश और गुरु गोचर में एक दूसरे के आमने सामने आ जाएं, भावेश और गुरु गोचर में एक दूसरे के आमने सामने आ जाएं तो भी कार्य सिद्ध होता है। ये गोचर कुंडली में ही देखना है आपने खाली इसको। आप विवाह से संबंधित देख रहे हैं या संतान से संबंधित बात देख रहे हैं, तो संतान संबंधित भाव पांचवा हो गया। पांचवें भाव का स्वामी और गुरु अगर ये एक दूसरे के आमने सामने आ जाएं तो भी कार्य सिद्ध होता है। तो ये थे भाव सिद्धि काल के कुछ नियम जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो आपको याद रखने हैं हर चीज के, के केस में। कभी भी किसी भाव की सिद्धि का आपको निकालना हो तो इन नियमों को आप लगा के देख सकते हैं। आशा करता हूँ ये नियम आपको समझ में आए होंगे। नहीं समझ में आए हों तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई करने की कोशिश पूरी पूरी करूंगा। और इसके अलावा हम लोग एडवांस ज्योतिष की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हों वो अपना नामांकन करा सकते हैं। जल्दी ही बैच शुरू करने वाले हैं हम लोग, और जो इंटरेस्टेड हैं वो अपना नामांकन करा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।